Radio KGMU Goonj 89.6 FM.
Good morning radio KGMU Goonj 89.6 megahertz पर मैं हूं आपके साथ सुरभि। शो चल रहा है मॉर्निंग गूंज और मॉर्निंग गूंज के ओपन टॉक्स में आज हम उन सभी महिलाओं के बारे में बात करने वाले हैं जो कहीं ना कहीं थोड़ी सी लापरवाही कर देती है। देखिए, ये तो हम सबको पता है कि हम सबकी केयर तो करते हैं, लेकिन हम खुद की केयर नहीं करते हैं। जब खुद की केयर की बात आती है तो हमें लगता है कि ठीक है, कोई बात नहीं, थोड़ा सा सह लेते हैं, अरे ये तो होता रहता है, इस तरह की बातें आती है ना। और ये खासकर सबसे ज़्यादा ख्याल हमें अपना रखना होता है। वैसे तो रोज़ ही महिलाओं को चाहिए कि वो अपना ख्याल रखें, लेकिन जब वो प्रेगनेंसी के दौरान बेबी को एक जन्म देने वाली होती है, एक नई ज़िंदगी को इस दुनिया में लेकर आने वाली होती हैं, जब वो गर्भावस्था में होती हैं, तब सबसे ज़्यादा उन्हें अपनी केयर करनी चाहिए। और अगर आप उस टाइम पर थोड़ी सी, मतलब इतना माइनस या पॉइंट परसेंट भी आप लापरवाही कर देती हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। आपको दिक्कत होती है तो आप ये समझिए कि आपके साथ जुड़े हर इंसान को दिक्कत हो जाती है। कभी नोटिस किया कि घर में अगर मम्मी बीमार हो जाती है तो कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है ना, लगता है कि यार सब बीमार पड़ जाए, मम्मा बीमार मत पड़े, पूरा घर ऐसे तहस नहस सा हो जाता है ना। तो वही होता है कि जब आप प्रेगनेंसी का के दौरान होती हैं तो आपको अपना सबसे ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है, और इसके बावजूद अगर बाई चांस आपको थोड़ी बहुत भी दिक्कत हो जाती है तो उसका ख्याल कौन रखता है, उस टाइम पर आपको कहाँ जाना चाहिए, किस डॉक्टर से मिलना चाहिए और किस तरीके से अपने आप को संभालना चाहिए, उसके बारे में बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के department of critical care medicine से डॉक्टर आर्मीन अहमद, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं। Ma'am, welcome to the studio.
Hello, how are you?
मैं ठीक हूँ मैम, आप कैसी हैं?
हाँ, मैं ठीक हूँ।
मैम, सबसे पहले तो हम इस ऑब्स्टेट्रिक्स क्रिटिकल केयर के बारे में बात करेंगे, तो ये क्या होता है अगर कॉमन पब्लिक को हम बताना चाहें इस क्रिटिकल केयर के बारे में?
जैसे कोविड का टाइम आया है तो सबने ही समझा है कि जो मरीज़ बहुत बीमार होते हैं उनको एक स्पेशल यूनिट में रखते हैं जिसको हम इंटेंसिव केयर यूनिट बोलते हैं, कहीं जगह पे क्रिटिकल केयर यूनिट भी बोलते हैं। तो जो हमारा विभाग है वही department of critical care medicine है। इस डिपार्टमेंट में हम लोग उन मरीज़ों को रखते हैं जो बहुत ज़्यादा बीमार हैं और uh, मेरा special field of interest obstetric critical care में है। इसका मतलब कि वो महिलाएं जो प्रेगनेंसी की वजह से या प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस जो होते हैं डिलीवरी के बाद नेक्स्ट 42 डेज़ के अंदर, उसकी वजह से आईसीयू में आ जाती हैं, तो उनको जो डील करते हैं वो ऑब्स्टेट्रिक क्रिटिकल केयर के अंडर में हम डील करते हैं।
तो मतलब अगर बाई चांस, जैसे कई बार बोलते हैं ना कि बड़ी हाई रिस्क ऑफ प्रेगनेंसी हो जाती है किसी किसी के, ये टर्म्स हमने कॉमन मैन अगर बोले तो ये बड़ा हमने टर्म सुन रखा है। तो ये हाई रिस्क प्रेगनेंसीज जो होती हैं जिसमें ये रहता है कि बेबी की डिलीवरी के बाद माँ की कंडीशन बहुत ज़्यादा, तो
यस यस सो यस, तो uh, एक बात जो सबसे इम्पोर्टेंट मैसेज है जो सबको समझना चाहिए वो ये है कि all pregnancies are not same. मतलब ये कि जैसे कई दफ़ा फैमिली में होता है ना कि अरे हमारी डिलीवरी तो आराम से हो गई, तुम क्यों बार बार चक्कर लगा रहे हो डॉक्टर के, क्यों बार बार अपनी जांचें करा रहे हो। तो ज़रूरी नहीं कि अगर एक की डिलीवरी सही हो गई तो दूसरे की भी सही होगी या उसमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट है कि हर बंदा जो भी जो भी प्रेग्नेंट वुमेन है वो अपनी प्रेगनेंसी को बुक कराए। बुक कराए इन द सेंस कि वो किसी डॉक्टर के पास अपने कार्ड बनवाए और जो उसकी एंटीनेटल चेकअप है उसको रेगुलरली कराए। और ये तो आपस की वेरिएशन हुआ, लेकिन एक इंसान के अंदर भी हो सकता है कि उसकी फर्स्ट प्रेगनेंसी अनइवेंटफुल हो, मतलब कि उसको कोई प्रॉब्लम ना आई हो, लेकिन उसकी नेक्स्ट प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम आ सकती है। तो ऐसा नहीं कि पहली बार कोई दिक्कत नहीं हुई थी तो सेकेंड टाइम हमें कुछ नहीं होगा और हमें कुछ भी नहीं कराना है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए कि आप हाई रिस्क ना हो, आगे जाके कॉम्प्लिकेशन में लैंड अप ना करें, आगे जाके ईश्वर ना करे आपको आईसीयू की आवश्यकता पड़े, इसके लिए ये सबसे इम्पोर्टेंट ज़रूरी है कि आप प्रेगनेंसी को बुक कराएं और एंटीनेटल चेकअप जिसकी सब सुविधा गवर्नमेंट ने सब तरफ दे रखी है वो ज़रूर से कराते रहें।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। तो कई बार होता है और ये तो ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल भी सबको अपने ज़हन में ये बात रखनी ही नहीं चाहिए कि हमारा बच्चा तो बड़ा आसानी से हो गया था या फलाने के बेबी को तो कोई दिक्कत नहीं हुई, वो तो उनकी लड़की तो बड़ी सही थी, सब कुछ आसानी से हो गया। कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि बार बार डॉक्टर के यहाँ जाने से, बार बार चेकअप कराने से या जांचें कराने से भी प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम होती है। तो ये भी सारे मिथ्स हैं। जैसा कि डॉक्टर ने बोला कि सारी प्रेगनेंसी सेम नहीं होती है, हो सकता है आपका पहला बेबी अच्छे से हो गया, दूसरे बेबी में प्रॉब्लम हो जाए, बिकॉज खाना पीना, एनवायरनमेंट, हर चीज़ का प्रेग्नेंट लेडी पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। अगर मैम हम रीजंस की बात करें, ऐसे कौन सी कौन से कारण हो जाते हैं प्रेगनेंसी के दौरान कि फीमेल को लेकर ऑब्स्टेट्रिक्स क्रिटिकल केयर में ले जाना पड़ता है या उनको ज़रूरत पड़ती है उस केयर की?
हाँ, ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है और इसके बारे में सबको जानना चाहिए कि ऐसी कौन सी कंडीशंस हैं जो फाइनली आदमी को, मतलब उस लेडी को लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन में ले जाती है। मतलब कि प्रेगनेंसी में क्या ऐसा हो जाता है कि मरीज़ मौत के मुंह तक पहुंच जाता है, है ना। तो जो सबसे कॉमन रीजंस हैं जो वर्ल्ड डेटा भी बोलता है, डेवलपिंग कंट्रीज़ में और इंडिया में भी ये है, तो सबसे कॉमन कंडीशन है कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होना ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या डिलीवरी के बाद। तो ज़्यादातर डिलीवरी के बाद की जो इनिशियल टाइम है, फर्स्ट 24-48 आवर्स है, उस टाइम की ब्लीडिंग या उसके बाद की भी, और कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी जो बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग जब हो जाती है वो एक मेजर रीज़न होता है कि आईसीयू के अंदर लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन में पेशेंट पहुंच जाता है। और दूसरा रीज़न ये होता है कि ब्लड प्रेशर की वजह से एक कंडीशन होती है प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन।
वो अगर बीपी अगर मरीज़ का बढ़ जाता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, वो उसकी भी बहुत सारी वजह होती हैं, लेकिन ब्लड प्रेशर का नापा जाना, जो आपकी एंटीनेटल विजिट्स हो रही हैं, जिस टाइम आप बुक हो रहे हैं, अपने डॉक्टर के पास जा रहे हैं, उस टाइम पे ब्लड प्रेशर का नापा जाना बहुत अत्यंत आवश्यक है। और अगर आपका जो एएनसी चेकअप में आपका नर्स या डॉक्टर ये नहीं देख रहा है तो आप उन्हें कहिए कि देखें। और अगर किसी का ऐसा आता है कि ब्लड प्रेशर बढ़ा है तो वो फिर उसको बहुत ध्यान रखना है कि ये हाई रिस्क ग्रुप में जा रहे हैं। और उनकी डिलीवरी सब ऐसे सब महिलाओं की डिलीवरी बड़े सेटअप में होनी चाहिए जहाँ पे बहुत सारी फैसिलिटी, ख़ास तौर पे आईसीयू की फैसिलिटी अवेलेबल हो। तीसरा रीज़न जो होता है, जो कि कुछ जगहों पे खा, ख़ास तौर पे जिस तरह का हम लोग का एनवायरनमेंट है बहुत ज़रूरी है, वो है इन्फेक्शन। ये इन्फेक्शन मरीज़ को डिलीवरी के टाइम भी हो सकता है और दूसरा जो है वो जब उसका सिजेरियन हो रहा है, ऑपरेशन हो रहा है, उस टाइम भी हो जाता है। तो ये जो सेप्सिस जिसको हम लोग वर्ड बोलते हैं, जो इसमें एक और ग्रुप है जिसमें ख़ास तौर पे वो एनवायरनमेंट जहाँ पे लोगों को कॉन्ट्रसेप्शन यूज़ नहीं करते या जहाँ पर औरतें एम्पावर्ड नहीं है कॉन्ट्रसेप्शन के लिए, तो पोस्ट एबॉर्टल सेप्सिस जो है वो भी बहुत जानलेवा है। और अभी भी हमारे समाज में जब भी एबॉर्शन लीगलाइज होने के बावजूद भी बहुत सारी लेडीज़ जो होती हैं वो इधर उधर क्वैक्स के पास जाके एबॉर्शन करा लेंगी और उसके बाद वो मल्टीपल कॉम्प्लिकेशंस में लैंड अप करके लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन में हो जाती हैं, किडनी ख़राब हो जाती है, सांस रुकने लगती है और फिर वो इस तरह से आईसीयू में लैंड अप कर लेती हैं। तो जब भी आप चाहे नॉर्मल डिलीवरी कराएं, चाहे सिजेरियन कराएं, चाहे टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के लिए भी जाएं, तो ये ज़रूर देखिए कि आप जहां जा रहे हैं वो हॉस्पिटल में जो डॉक्टर है वो प्रॉपरली ट्रेंड है कि नहीं है, उसकी डिग्री सही है कि नहीं, जिस एनवायरनमेंट में हो रहा है वो प्रॉपर एसेप्टिक एनवायरनमेंट है, वहाँ साफ़ सुथरा है कि नहीं है। क्योंकि वो एक थोड़ा सा आप वहाँ पे फाइनेंशियली पैसे आप भले बचा लें, लेकिन वो जब बाद में जाके कॉम्प्लिकेशन होता है तो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च हो जाएगा आपका। तो इन चीज़ों में कोताही नहीं करिए। हम लोग बहुत सारी चीज़ों में पैसा खर्च करते हैं, हेल्थ में थोड़ा सा पीछे हट जाते हैं। तो बेस्ट सेंटर्स जो आपको आपको फाइनेंशियली आपकी रेंज के अंदर हो, अब तो गवर्नमेंट सेंटर्स भी बहुत सब फैल गए हैं, जहाँ पे भी बेस्ट एनवायरनमेंट आपको मिल सके वहीं जाइए और इन चीज़ों में लापरवाही नहीं करिए।
जैसा कि मैम आपने बताया कि ब्लीडिंग की सबसे पहली प्रॉब्लम अगर देखी जाए क्रिटिकल केयर में आने की, वो होती है ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो कई बार फीमेल्स इग्नोर भी कर देती हैं इस चीज़ को।
नहीं, ये ये एबनॉर्मल है ब्लीडिंग। बिल्कुल भी जब भी आपको ब्लीडिंग हो रही है वो आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करना है कि प्रेगनेंसी की ये ख़ास बात ही है कि आपको ब्लीडिंग नहीं होगी उस टाइम पे।
हम्म।
तो चाहे वो माइल्ड स्पॉटिंग है तो भी इन्फॉर्म करिए, और अगर वो बढ़ रही, क्योंकि बॉडी में करीब पाँच से छः लीटर ब्लड होता है, ये अगर बहुत तेज़ी से बहने लगता है तो मिनट्स भी नहीं होते हैं जिसमें क्या होता है पूरा ब्लड बॉडी से निकल जाएगा और जानलेवा सिचुएशन पहुँच जाएगी। तो इसलिए कम भी ब्लीडिंग है तो भी डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है, और अगर बढ़ रही है ब्लीडिंग तो मतलब आप ये पूरी फैमिली को अलर्ट हो जाना चाहिए कि it is time to rush, क्योंकि इसमें जो मिनट्स के अंदर, जैसे हार्ट अटैक के मरीज़ को हम लोग बोलते हैं ना कि जैसे ही वो जैसे ही कोई प्रॉब्लम आए, जितनी जल्दी से जल्दी आप डॉक्टर के पास पहुंचेंगे उतनी जल्दी जो है वो ट्रीटमेंट सही हो जाएगा और उतना लॉस कम होगा आपका, है ना, उतनी रिवर्सिबल सिचुएशन होती है।
हम्म। हम्म।
इसी तरह से कि ब्लीडिंग रात को दो बजे तीन बजे हो रही तो वेट कर रहे हैं कि सुबह होगी तब हम डॉक्टर के पास जाएंगे, नहीं, ऐसे नहीं करना है। ये अगर ब्लीडिंग है, सिग्निफिकेंट है, मतलब लग रहा है कि आपको कि ब्लीडिंग स्टार्ट हुई तो आप इमीडिएटली रश करिए कि रात होगी तो गाड़ी कहाँ से आएगी, तो ये सब बिल्कुल नहीं सोचना है।
हम्म।
जहाँ अर्लीस्ट पॉसिबल एम्बुलेंस सर्विसेज सब जगह अवेलेबल हैं, एम्बुलेंस सर्विस करिए, चाहे रात में अर्लीस्ट पॉसिबल, और ऐसी सेंटर पे जाइए जहाँ पे ब्लड बैंक की फैसिलिटी ईजिली अवेलेबल हो।
हम्म। हम्म।
बिकॉज अगर आप नियर नेक्स्ट डोर डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो बिना ब्लड के तो कुछ भी नहीं कर पाएगा।
बिल्कुल।
मतलब blood you will require good setup जहाँ पे, तो इसमें टाइम नहीं वेस्ट करिएगा, और स्पेशली ऑड आवर्स की वीकेंड है या रात का वक्त है तो कब जाएं, कैसे जाएं, कुछ देर रुक जाते हैं, अच्छा देख लें शायद रुक जाए, तो ये सब नहीं सोचना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
Because it is the most common cause of mortality world over में भी, डेवलपिंग कंट्रीज़ में जो प्रेगनेंसी रिलेटेड मदर्स जो की जो डेथ है वो ब्लीडिंग से ही सबसे ज़्यादा होती है। तो ये मैं स्पेसिफिकली एम्फेसाइज करूँगी कि इसको इग्नोर नहीं करिए और इमीडिएटली डॉक्टर को बताइए।
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि जैसा कि आपने बोला कि कई बार अ, ये सोचते हैं कि बाद में हो जाएगा, और ये तो मुझे ऐसा लगता है कि पता नहीं है हम सबके अंदर क्या है कि अच्छा देख लेते हैं, हो सकता है एक दो घंटे बाद ठीक हो जाए, एक दो दिन तक देख लेते हैं। ये एक दो दिन देखने वाली चीज़ें तो बहुत ज़्यादा है, चाहे हमें सर्दी हो, ज़ुकाम हो, खांसी हो, चाहे इतनी सी कोई भी प्रॉब्लम हो, ये हम लोगों के अंदर है, मतलब मेंटालिटी बनी हुई है, एक दो दिन देख लो उसके बाद डॉक्टर को दिखा लेना। तो ये ब्लीडिंग जैसी प्रॉब्लम को तो बिल्कुल भी कैरी मत कीजिएगा। जैसा कि मैम ने बताया कि हल्की स्पॉटिंग भी होती है तो आप तुरंत इमीडिएटली जाना है आपको, चाहे कुछ भी हो जाए। और फीमेल्स के वैसे तो आजकल नहीं रह गया, लेकिन still there are some females जो थोड़ा सा शाई नेचर की होती है, they don't tell this thing to anyone. तो प्लीज़ आप अपने घर में जो भी फीमेल्स हैं उनको बताइए। इवन मैं तो कहती हूँ कि मेल्स से भी आप ये चीज़ें डिस्कस कीजिए, ये पर्सोना, ये मिथ्स, या मैं बोलूँ कि ये सारी जो चीज़ें आपने बना रखी है ना, in inverted comma I would like to say कि आप इन चीज़ों को किसी से मत छुपाइए। ये आपकी बॉडी का पार्ट है, ये आपके साथ होने वाली चीज़ें हैं, इनको वेट क्यों करेंगे कि कोई फीमेल घर में आएगी तो हम उसको बताएंगे। आप इमीडिएटली किसी को भी बताइए, क्योंकि कोई नहीं चाहता है कि आप ऐसी सिचुएशन में आए कि डॉक्टर्स भी मतलब परेशान हो जाए कि किसी तरीके से हम बचाएं। क्योंकि कई बार जैसा कि अभी हम, हम बात करते ही रहते हैं कि आप अपने साथ इतनी लापरवाहियां कर लेते हैं और फिर एकदम लास्ट स्टेज जिसको बोलते हैं ना, तब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, then you use to say doctor साहब हमें बचा लीजिए या हमारे पेशेंट को बचा लीजिए, और फिर अगर बाई चांस कुछ ऊपर नीचे हो जाता है तो you are you started blaming doctors. पर डॉक्टर्स भी कितना कर सकते हैं, मशीन्स हैं, मशीन्स के थ्रू बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर आप ही लापरवाही पे लापरवाही करते रहेंगे तो डॉक्टर्स कुछ नहीं कर सकते। तो मेरी एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप अपने शरीर के साथ, अपने अपनों के साथ, उनकी स्वास्थ्य के साथ बिल्कुल भी लापरवाही मत करिए। मैम, बात करें अगर प्रेग्नेंट लेडीज़ की तो अ, कई बार होता है कि first second third fourth month तो मतलब बड़े ही फ्री माइंड में रहती है। मुझे ऐसा लगता है कि हार्डली ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो आजकल की लड़कियां हैं वो बहुत ज़्यादा अपनी केयर करती हैं, बट कुछ कुछ एरियाज़ में, या हम रूरल एरियाज़ की बात करें तो वहाँ पर अभी भी जब तक प्रेग्नेंट लेडीज़ का आठवां या नौवां महीना नहीं शुरू हो जाता है वो बहुत फ्री होकर अपनी बॉडी को होल्ड करती हैं। बट मुझे ऐसा लगता है कि the day you come to know about the pregnancy, आपको उसी दिन से अपनी एक्स्ट्रा केयर जो कहते हैं ना वो शुरू कर देनी चाहिए फीमेल्स को। तो क्या कहना चाहेंगे आप उसके लिए?
हाँ, बिल्कुल ये बात सही है कि ये ऐसा है कि later part of the pregnancy में कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा होते हैं। तो जनरल टेंडेंसी कम्युनिटी में ये होती है कि बस जो अ, क्योंकि अ, जब बेबी का साइज़ बढ़ता है तो आपको थोड़ा-सा चलने फिरने में भी दिक्कत होती है, सांस लेने में भी थोड़ा-सा प्रॉब्लम शुरू होती है, तो उस वजह से लोग ज़्यादा लेटर पार्ट में ही प्रेगनेंसी में काम करते हैं, लेकिन मतलब ध्यान देते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगी कि आपको शुरू से ही ध्यान रखना है। जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि ब्लीडिंग जो है वो एक इंपॉर्टेंट कॉज है आईसीयू में आने का मरीज़ों के, क्योंकि उससे कॉम्प्लिकेट करके मल्टीपल ऑर्गन फेलियर में पेशेंट चला जाता है। अब यह है कि अगर कम्युनिटी में बेसलाइन हीमोग्लोबिन ही कम है मरीज़ का, जैसे कि छः हीमोग्लोबिन है या जिसका सात हीमोग्लोबिन है, वो ज़रा सा ब्लीड करेगा तो वो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन में आ जाएगा, है ना। लेकिन जिसका हीमोग्लोबिन बिल्डअप करके ऑलरेडी उस अच्छा है, दस है, बारह हीमोग्लोबिन है, तो अगर अगर वो उसके अंदर किसी भी इंसल्ट को झेलने की क्षमता ज़्यादा होगी तो आयरन और कैल्शियम सप्लीमेंटेशन जो शुरू में डॉक्टर्स एडवाइस करते हैं उसको रेगुलरली उनको लेना है। डाइट का ख़ास तौर पे ध्यान देना है। ये नहीं कि हम आयरन लास्ट में खाना शुरू कर रहे हैं, क्योंकि वो एक मतलब एक दिन में तो नहीं बिल्डअप हो जाएगा ना आपका हीमोग्लोबिन, तो आपको शुरू से ही वो रिप्लेसमेंट स्टार्ट कर देना है, कैल्शियम रिप्लेसमेंट स्टार्ट कर देना है और फोलिक एसिड भी दे दिया जाता है, वो आपको लेना है।
हम्म। हम्म।
प्लस जो जैसे मैंने आपको बताया कि हाइपरटेंशन जो होता है, प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन एक कंडीशन होती है जिसमें कॉम्प्लिकेशन आ जाते हैं, जिसमें किडनी ख़राब होने का डर है, लिवर ख़राब होने का डर है, और उसमें एक कंडीशन होती है जिसको कहते हैं एक्लैम्पसिया, झटके आने लग जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जिसका भी ब्लड प्रेशर अगर बढ़ा आ रहा है उनके लिए तो बहुत एहतियात की ज़रूरत है कि वो अपनी दवाओं को समय से खाएँ, अपने ब्लड प्रेशर को टाइम टाइम से मॉनिटर करें। और एक और सिम्टम्स, दो तीन चीज़ें और बताना चाहूँगी कि जो झटके आते हैं आपको, उसके पहले अक्सर पेशेंट जो है हेडेक की कंप्लेन करता है। तो प्रेग्नेंट पेशेंट में अगर हेडेक बता रही है तो उसको कभी भी नज़रअंदाज नहीं करें।
ओके।
अगर ऐसा हेडेक है जो आपको लग रहा है कि डिफरेंट है और देर तक रह रहा है, उसको मतलब ज़रूर ब्लड प्रेशर चेक कराएं।
हम्म।
और कई दफ़ा क्या होता है कि वो एक आपका एक अलार्म हो, सिग्नल की तरह होता है कि आगे सिचुएशन ख़राब हो सकती है। तो एक बात तो मैं बोलूँगी कि हेडेक का बहुत ध्यान रखें।
हम्म। हम्म।
और दूसरा एक और बात मैं देखूँ बोल बोलना चाहूँगी, जो कम्युनिटी में लोग गड़बड़ करते हैं वो कि जो एक्लैम्पसिया होता है, मतलब कि जो झटके आते हैं प्रेगनेंसी में, उसमें अक्सर मरीज़ बेहोश हो जाता है और उस झटके के दौरान लोग मुंह से पानी पिलाने लगते हैं, तो वो कभी भी नहीं पिलाना है।
हम्म। ओके।
बल्कि प्रेग्नेंट या किसी भी मरीज़ में जो बेहोशी की हालत में जा रहा है उसको मुंह से कभी भी पानी नहीं पिलाना है, क्योंकि वो सांस की नली में जाएगा और उसको सांस की नली में जाने के बाद एक कंडीशन होती है, एस्पिरेशन हो जाता है। तो ये एक गलत प्रैक्टिस है पूरे कम्युनिटी में कि जब झटके आते हैं या बेहोश होता है मरीज़ तो उसको जो है हम लोग मुंह से पानी या कुछ शक्कर या कुछ इस तरह से देने लग जाते हैं।
हम्म।
तो ये कभी भी नहीं करिएगा। अगर किसी को झटके आ रहे हैं तो तुरंत समझ लीजिए कि उसको बड़े सेटअप की ज़रूरत है। अक्सर इन पेशेंट्स को आईसीयू लगता है, तो ऐसे सेटअप में जाइएगा जहाँ पर आईसीयू की फैसिलिटी अवेलेबल हो। और ऐसे में बिल्कुल भी वेट नहीं करिए कि रात है, सुबह है, दिन है, immediately rush to the doctor इस सिचुएशन में, और मुँह से कुछ भी नहीं दीजिए।
और आपने ब्लड प्रेशर की बात करी थी, क्या प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है एक प्रेग्नेंट लेडी का ब्लड प्रेशर?
देखिए, प्रेगनेंसी में अमूमन ब्लड प्रेशर नॉर्मली थोड़ा सा कम हो जाता है, है ना, पेरिफेरल वैसोडायलेटेशन एक कंडीशन जो होती है उसकी वजह से। लेकिन एक दूसरा सब ग्रुप है जिसमें प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन, जिसको प्री एक्लैम्पसिया और बाद में उसमें कॉम्प्लिकेशन जो एक्लैम्पसिया का होता है, उसमें ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। उसमें कुछ ऐसे हार्मोन सेक्रेट होते हैं, क्योंकि प्लेसेंटेशन एबनॉर्मल है, तो ऐसे समझ लीजिए ऐसे केमिकल सब्सटेंसेज होते हैं बॉडी के अंदर जो कि ब्लड प्रेशर को बढ़ा देते हैं।
हम्म।
तो इसलिए दोनों तरफ हो सकता है, मतलब बढ़ भी सकता है और नॉर्मली थोड़ा सा फॉल होता है टेन एम एम जी के अराउंड, लेकिन ज़्यादा जो कॉम्प्लिकेशन जो आपका आता है वो हाइपरटेंसिव पेशेंट्स में आता है।
हम्म।
एकदम ही फॉल तब होता है जैसे कि आपका डायरिया हो गया या ब्लीडिंग हो गई या कोई किसी वजह से मेजर लॉसेस हो गए, तब फॉल होता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
दोनों ही नुकसानदेह, चाहे ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ जाए चाहे कम हो जाए, दोनों ही चीज़ें नुकसानदेह हैं।
हम्म। हम्म। एक डाइट टिप की अगर मैं बात करूं, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ इस टाइम पर आपको सुन रही है, उनको एक रूरल एरियाज़ को ध्यान में रखते हुए, जहां पर कई बार उन्हें बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं मिल पाती हैं, तो घर में ही अवेलेबल कुछ ऐसी डाइट प्लान्स के लिए आप क्या सजेस्ट करेंगी? ये चीज़ उनको डे वन जब उन्हें पता चलता है तभी से, because ये होता है ना कि आप अगर स्टार्टिंग से, जैसा कि आपने बताया कि हर चीज़ को, अब ऐसा तो नहीं है ना कि आपने अभी आयरन लेना शुरू करा या अभी कुछ खाना शुरू करा तुरंत ही बॉडी में असर कर जाएगा, तो वो तो नहीं होता है। इट्स अ नाइन मंथ का पीरियड, तो तब से ही अगर हम वो सारी चीज़ों को अपने डाइट में शामिल कर लेंगे तो मदर और बेबी दोनों ही हेल्दी रहेंगे।
एक तो मैं स्पेशली आयरन के लिए बोलूँगी, आयरन सप्लीमेंटेशन अगर आप कैप्सूल्स और टैबलेट्स वैसे तो गवर्नमेंट सेंटर्स पे फ्रीली अवेलेबल हैं, अगर फिर भी नहीं जा पा रहे हैं तो अपने डाइट में जो है ये आपको जो गुड़ है ना वो गाँव में बड़ी फ्रीली अवेलेबल होता है और वो बनता भी वो लोहे की बड़ी कढ़ाइयों में, तो उसके अंदर it is rich in iron. तो ये अपनी एक आदत डाल लें कि हर खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा लें, तो उसकी उसकी वजह से आपको जो आयरन की रिक्वायरमेंट है वो it will be taken care of. Plus दूसरी चीज़ ये है कि प्रोटीन इनटेक, कैल्शियम इनटेक, तो दूध का इस्तेमाल ज़रूर करें कि आप मॉर्निंग इवनिंग एटलीस्ट दो बार जो है उससे क्या होगा कि अगर आप बाकी चीज़ें वेजिटेरियन हैं, नहीं भी खा रहे हैं, तो दूध का जो है सेवन करने से जो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है वो आपके शरीर में पूरी हो जाएगी। और जो नॉन वेजिटेरियन डाइट पे हैं वो लोग एग ले सकते हैं और बाकी जो भी वो खाते हैं उस तरह से ले सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
तो प्रोटीन के ऊपर ख़ास ध्यान दें, कैल्शियम के ऊपर ख़ास ध्यान दें और आयरन के ऊपर ख़ास ध्यान दें। तो जो जो चीज़ें इनमें रिच हैं उन चीज़ों का सेवन करें।
हम्म।
जैसे मैंने आपको बताया कि अंडा हो गया, दूध हो गया और गुड़ हो गया।
हम्म।
जो लोग नहीं खाते हैं अंडा, वो पनीर, छेना, ये सब चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे।
हम्म। तो जो प्रेग्नेंट लेडीज़ इस वक्त मुझे सुन रही हैं, प्लीज़ आप डे वन से ही ये सारी चीज़ें ईजिली अवेलेबल वाली चीज़ें, हमने कोई ऐसे नहीं बताया क्योंकि बहुत सारे लोगों के मिथ रहते हैं दवाइयों को लेकर कि दवाइयाँ नहीं खानी चाहिए, तो ये तो घर में अवेलेबल रहता है, आप पहले भी खाते रहते हैं। तो for a good health of a pregnant lady, एक मदर जो आगे बनने वाली है, एक बेबी को इस दुनिया में लाने वाली है, आप लोग प्लीज़ इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखिएगा। एक मैसेज मैम जाने से पहले जो इस वक्त सब लोग आपको सुन रहे हैं, आप क्या कहना चाहेंगी?
मैसेज मैं ये बोलूँगी कि जिसको भी जहाँ मौका मिल सके वो वॉलंटरी ब्लड डोनेशन करें, क्योंकि अभी भी ऐसा है कि जब क्रिटिकली इल ऑब्स्टेट्रिक मदर हमारे पास आती है तो उसको हमें अक्सर ब्लड की ज़रूरत पड़ती है और उसमें सफ़ेद खून और लाल खून सब तरह के खून की ज़रूरत पड़ती है और हम लोग उनके रिलेटिव्स को बोलते हैं लाने के लिए, लेकिन अक्सर उतना जितना चाहिए उतना डोनेशन नहीं कर पाती है फैमिली, क्योंकि ये पेशेंट्स बहुत बीमार होते हैं एंड उनका आईसीयू में कई दफ़ा महीना महीना भर रहते हैं, कंटिन्यूसली हमको ट्रांसफ्यूज़ करना पड़ता है कुछ ना कुछ रीज़न से। तो मैं ये कहूँगी कि अगर हमारी कम्युनिटी में एक ड्राइव रहेगी कि सब लोग ब्लड डोनेट करें, स्पेशली जो यंग मेल्स हैं वो जब भी उनको लाइफ में मौका मिले इसको एक हैबिट बना लें अपनी लाइफ में, और इससे ईश्वर की ब्लेसिंग्स आप पे रहेंगी और आप न जाने किसकी कहाँ आपका दिया हुआ खून किसको चढ़ रहा है, किसका घर परिवार बच जाएगा आपकी वजह से, वो एक अच्छाई आपकी न जाने कहाँ तक काम आएगी आपको नहीं पता। और ये एक मैसेज मैं सारे अपने सुनने वालों को ये दूंगी कि ब्लड डोनेट करें, वॉलंटरी डोनेशन।
ब्लड डोनेशन के लिए तो हम अक्सर बोलते रहते हैं अपने KGMU Goonj पर, और मैम ने बहुत अच्छी बात बोली कि आपका ब्लड न जाने किसकी फैमिली को पहुंचेगा और आपके ब्लड देने से कोई एक इंसान की जान तो बचती ही बचती है, लेकिन सोचिए उस इंसान की ज़िंदगी से जुड़े ना जाने कितने लोग हैं जो मेंटली खुश हो जाते हैं, क्योंकि किसी एक के जाने से या तो आपकी फिजिकल बॉडी पर असर पड़ता है या आप मेंटली इतने ज़्यादा टूट जाते हैं कि पूरी फैमिली कहते हैं ना बिखर जाती है। और एक प्रेग्नेंट लेडी को ब्लड पहुंचाना, आपका ब्लड देना, वो तो मतलब आप ये समझ लीजिए कि जो एक माँ होती है ना उससे जुड़े कितने सारे लोग होते हैं। मैंने शो की शुरुआत में ही बोला था, तो उससे जुड़े ना जाने उसके हो सकता है उनके और भी छोटे बच्चे हों, तो उनकी भी एक लाइफ बचती है अगर उस माँ की ज़िंदगी बचती है। तो ब्लड डोनेशन ज़रूर करिएगा। और प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए मैं यही कहना चाहूँगी, मैम ने जिन जिन चीज़ों के बारे में बताया है कि भगवान ना करे कि कभी आपको क्रिटिकल केयर की ज़रूरत पड़े, तो पहले से ही अपना ख्याल रखिए। कहते हैं ना कि prevention is better than cure, तो प्रिवेंशन और प्रिवेंटिव केयर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप पहले से ही अपनी बॉडी को, अपनी चीज़ों को इस तरीके से लेकर चलिए कि आपको आगे चल के क्रिटिकल केयर की ज़रूरत ही ना पड़े। बहुत ही रेयर केसेस होते हैं, वो एक बात अलग है, लेकिन ऐसी सिचुएशन कभी ना आए कि आपकी लापरवाही की वजह से आपको क्रिटिकल केयर में जाना पड़े। Thank you so much ma'am अपना प्रीशियस टाइम देने के लिए। Thanks a lot.
अत्यंत हर्ष और गर्व की बात है कि रेडियो KGMU गूंज आप हमारी फ्रीक्वेंसी 89.6 मेगाहर्ट्ज पर तो सुन ही सकते हैं, साथ ही विश्व के किसी भी कोने में सुन सकते हैं हमारे KGMU गूंज के एप्लीकेशन के साथ, जो अब एंड्रॉइड और आईओएस दोनों पर मौजूद है। एंड्रॉइड यूजर्स हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पर और आईओएस यूजर्स ऐप स्टोर पर जाकर टाइप करें KGMU Goonj और डाउनलोड करें जानकारी और मनोरंजन से भरपूर हम सबका अपना radio station radio KGMU Goonj 89.6 FM।
Radio KGMU Goonj 89.6 FM.